हेलो गाईस तो आज इस वीडियो में में स्टार्ट करेंगे क्लास 9 का सपोर्टे मटेरियल इसमें हम स्टार्ट करेंगे आज चैप्टर वन नंबर सिस्टम ठीक है तो चले देखते हैं का क्वेशन नंबर फर्स्ट देखिए, क्वेशन नंबर फर्स्ट में क्या है वो लगया ہے write first 5 whole number in p by q form where p and q are integers and q not equal to 0 क्या हमें first 5 whole number लखने है p by q की फर्म में और p और q intars होने चाहिए जहां पे q not equal to 0 ना चाहिए ठीक है तो first 5 whole number क्या होते है हमारे पास, देखिए, question number first, देखे, कैसे हो गए, first 5 whole number बोला गया है, तो first 5 whole number कौन से होते हैं, देखिए, whole number कहां start होते हैं, 0, 1, 2, 3, 4, ठीक है, यह हमारे क्या हो गया, first 5 whole number, हमसे बोला गया, P by Q की form लिखना है तुम्हें पता है उसके नीचे क्या होता है 1 होता है तो यह 0 upon 1 1 upon 1 2 upon 1 3 upon 1 और 4 upon 1 तो यह हमारे P by Q की form में हो गए जहाँ पे हमारा denominator में हमलब Q है वो not equal to 0 है तो यह हमारा question of first का answer हो गया ठीक है अब question number second देखी question number second में कहा है find decimal expansion of 17 by 8 3 by 15 2 by 7 and 50 by 3 ठीक है मैं आपको बस first और second करके दिखाऊंगा 17 by 8 और 3 by 15 करके दिखाऊंगा अब 2 by 7 और 50 by 3 खुट ट्राइ कीजेगा गर नहीं होगा तो मेरे को बताना तो मैं भी कर देंगे ठीक है question number 2 हमारे पास कुछ fraction दे रिखे हैं say 17 by 8 3 by 15 2 by 7 और 50 by 3 हम इसका decimal expansion निकालना है सबसे पहले हम लेते हैं 17 by 8 को इसको लेते हैं 17 by 8 कैसे करेंगे मैं कुछ नहीं करना बस डिवाइड करना इसके अंदर हमें देखें निमेटर निमेटर के हमारा 17 डिवाइडर हमारा 8 तो हम 17 को दर रखेंगे 8 को भार रखेंगे 8 तूजा 16 अचा 1 पॉइंट से 0 आगया 8 वण जा 8 2 और 0 8 तूजा 16 ठीक है यह तो आपको लोग को आती होगा ठीक है बहुत सिंपल है और 4 पॉइंट से 0 8 पॉइंट से 40 ठीक है तो इसका हमारा decimal expansion आगया 2.125 अब यह जो decimal expansion है ठीक है एक किस टाइप कहा है देखो यहाँ पर हमारा remainder 0 आगया जब remainder हमारा 0 आजाता है तो यह decimal expansion क्या हो गया हमारा terminating तो यह हो गया हमारा terminating ठीक है तो यह इसका answer हो गया अब इसका second part second में क्या है 3 upon 15 ठीक है यह first part का second part देखिए बोला गया हमारा fraction है हमारे पास 3 upon 15 जैसे हमने first पाल में किया था 17 by 8 में 17 को अंदर रखा था वैसे हम जो numerator है 3 उसको अंदर रखेंगे और 15 को भार रखेंगे तो 3 हमारा चोटा है तो यहाँ पे हम जीरो पॉइंट लगाके जीरो ले लेंगे 15 to the 30 क्या बचा जीरो तो इसका भी decimal expansion क्या है इसका 0.2 तो यह भी क्या हमारा रिमेंटर जीरो आ गया तो यह भी क्या हमारा टर्मिनेटिंग ठीक है अगर हमारा रिमेंटर जीरो नहीं आता है हम पे तो उसमें क्या लिखते है नॉन टर्मिनेटिंग चलिए next देखते है चलिए मैं इसको 2 by 7 और 50 by 3 भी आपको करके दिखाए तो कैसे हो गए हमारे पास है 3rd parts में 2 by 7 ठीक है 2 by 7 है तो देखी कैसे होगा 2 को हम अंदर रखेंगे 2 को अंदर रखेंगे 7 को भार रखेंगे डिवैड करेंगे है आपे 0 आ गया 7 2 14 क्या बचाए 6 बचेगा 0 आ गया 7 8 जा 56 4 बचा 0 75 जा 35 पर 5 बचेगा है आपे 0 77 जा 49 1 बचेगा खीक है ट्रिक 0 फिर 7 1 जा 7 फिर 3 बचेगा ठीक है फिर 0 आ जागा है आपे 7 4 जा 28 फिर 2 बचेगा तो देखे ज़िए ज़िए स्टार्टिंग में हमारे पास 2 था फिर से यहापे हमारा 2 बच गया तो अब क्या है कि अब दुबार से जो हमारे पास यहाए 285714 यह दुबार से रिपीट हो जाएगा ठीक है तो हम इसके पर बार लगा देंगे तो इसका डेसिमल इस्पेंशन आया हमारे पास 0.285714 तो अब यह हमारा रिपीटिंग ब्लॉक है 285714 क्योंकि रिमेंडर में again हमारे पास क्या बच रहे यहांपे 2 जो स्टार्टिंग में 2 था हमारे पास अगें 2 बच रहे है यहाँ ठीक है तो यह हमारा क्या है यहाँपर यह बार लग जाएगा अब रिमेंडर हमारा 0 तो आया है नहीं तो हम इसको लिखेंगे non-terminating यह जो decimal expansion है यह हमारा non-terminating type ठीक है अब अगला देखते हैं अगले में क्या है 50 upon 3 ठीक है अगला हमारे पास 50 upon 3 इसको भी कर लेते हैं तीन कर ली इसको भी कर लेते हैं देखिए देखिए क्या था 50 upon 3 4 पार्ट था इसका 50 upon 3 कैसे होगा देखिए इसको 50 को अंदर रखेंगे 3 को भार रखेंगे ठीक है तो डिवैड करेंगे 3 1s are 3 2 बचेगा 0 3 6 जा 18 यह बचेगा हमारे पास 2 फिर 0 पॉइंट लागे 0 ले लें यहां पर ठीक है तो 3 6 जा फिर 18 फिर 2 पॉइंट से 0 फिर 3 6 जा 18 ठीक है अब हमें दिख रहा है कि हमारे यह 6 6 बार-बार रिपीट होता जा रहा है ठीक है तो हम क्या 6 के पर बार लागा लेंगे तो 50 अपॉन 3 का डेसिबल एक्सपेंशन मन जाएगा हमारा 16.6 के उपर बार तो यह जो डेसिमल एक्सपेंशन है किस टाइप का है यह हमारा नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल किन और रिपीटिंग नॉन से यह 5 आदाग से एक्सपेटिंग तो यह जो प किया चीदी अनॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग जाता नोइं यह वहां 50 upon, थी बाले में, तो ये क्या हमारा, नॉन टर्मिनटिंगें है क्यों, क्योंकि रिमेंडर हमारे 0 तो हर नीदी, बठ हम देख रहे हैं यहाँ पर, कि हमारा उज़क吃 नंबबर हा बड़ लाइर है, तो इसमें लिखेंगे हम, नॉन टर्मिनेटिंग, non-terminating and repeating ठीक है यह question number second complete होगा हमारा question number third देखते हैं देखे question number third में कहा है find four rational number between two by nine and three by seven ठीक है fraction के हमार पस two by nine and three by seven और हमें rational number कितने find करने है four rational number find करने है four rational find करने है between two by nine and three by seven ठीक है चले देखते कैसे होगा है ठीक है नंबर किया हमारे पास question number three number हमारे पास two by nine है और एक three by nine है सबसे पहले समझी जरस को हमें कभी भी दो fraction के रखे हो और दो नंदो fraction के बीचे बोला गया हमें rational number find करो ठीक है तो सबसे पहले हमें ध्यान देना है कि उसके denominator हमें उसके बराबर करने है ठीक है तो denominator बराबर कैसे होंगे seven को यहाँ उपनीचे multiply करना है और nine को यहाँ उपनीचे अब यह नंबर क्या बन गया हमारे पास seven दो 14 और 97 जा 63 और यह क्या हमारे पास nine three जा 27 और 97 जा 63 अब जड़ा ध्यासक देखिए यह नंबर हो गया हमारे पास 14 अपान 63 और 27 अपान 63 ठीक है तो हमें कितने rational नंबर लिखने है इसके बीच में four rational नंबर तो देखिए कितना 14 और यह क्या है 27 तो हम लिख सकते हैं बड़े आराम से क्या क्या हो जाएगा 15 अपान 63 16 अपान 63 17 अपान 63 और 18 अपान 63 ठीक है four rational नंबर बोले थे तो यह हमारे यह जो हमारे पास यह होब है हमारे four rational नंबर ठीक है I hope कि आपको समय में आ रहा होगा अगर नहीं आ रहा तो आप मेरे से comment section में comment करके पूछ सकते हैं ठीक है चलिए अब next question देखते है next question बहुत अच्छा question है देखिए next question में क्या है find decimal form अब तक यह question बहुत easy चीछ थे अब यह देखिए ज़रा find decimal form of root 23 and root 24 up to 3 decimal places ठीक है यह बहुत अच्छा question देखिए ज़रा हमें root 23 और root 24 का decimal expansion निकालना है कितने place तक 3 places ठीक है चलिए देखते हैं कैसे हो गाई question number 5 ठीक है देखिए क्या है मार पस root 23 तो हम पहले इसका decimal expansion निकाल लेते हैं देखो अभी यह root 20 अगर यहां पर root 25 होता है तो हमें पता है कि रूट 25 को तुम ले सकते हैं 5 ठीक है कि रूट 25 होता है हमारा 5 का square होता है बट रूट 23 तक इसका square होता नहीं है इसको क्या solve करेंगे इसको हम करेंगे long division method से ठीक है class 8 में आप लोग ने सीखा होगा हम जिसका perfect square नहीं होता है तो इसको long division से solve करते है इसका square root तो वैसी हम यहाँ पे long division method लगाएंगे और root 23 की value को finding करेंगे तो देखे कैसे होगा ए इसमाल हमने 4 लग दिया ठीक है और हम 4 से ही हमें multiply करना है ठीक है तो अबने 4 लिखा और 4 से multiply किया тов euch 16 do तो करना क्या होता है हमें वो नमर लिखना होता है कि उसी नमबर से multiply करने पर या तो हमें 23 मिलना चाहिए था या तो 23 से छोटा ठीक है तो अगर मैं 5 रखते हैं तो 5 5 25 23 से बढ़ा हो जाता है तो हमने क्या रखा है यहां पर 4 रखा तो 4 4 जा 16 अब 23 मसे 16 माइनस होगा तो मार अब बचेगा 7 ठीक है अब जड़ा ध्यान देखिए जब हम डिवाइड करते हैं जब हम इस तरीक से डिवाइड करते हैं कुछ तो अंदर वाल नमबर से छोटा होते हैं तो हम पॉइंट लाग 0 ले लेते हैं ठीक है तो वैसे ही अब यहां पर क्या करेंगे देखिए अभ यह पेर और यह पेर ठीक है अब इस जीरो को जो हम नीचे उतारेंगे तो हम इसा एक जीरो नीचे उतारेंगे तो हम इसा एक जीरो नीचे उतारेंगे तो हम इसा नमबर इसमें पेर को उतारते हैं तो यह दो जीरो नीचे आएंगे ठीक अब देखिए अहां हमें करना क्य है जह हमने point के बाद वाला number नीचे उतारा तो यह जो point है हमारा यहां लग जाएगा ठीक है और जितना हमने यहां लिखा था 4 उतना ही 4 में हमें add करना है जो add करेंगे तो 4 और 4 कितना हो गया है 8 हो गया ठीक अब देखिए हम 8 के साथ एक ऐसा number लिखना है फिर जो हमारे पर number बनेगा जो मालो कि मैंने 8 के साथ 7 लिख दिया ठीक है तो 87 को हम किस से multiply करेंगे 7 से multiply करेंगे तो 87 को 7 से multiply करने पर देखो हमें number क्या चाहिए तो 700 यह 7 से कोई छोटा number बिल जाए ठीक है जो हम 80 यहां पर 7 रखेंगे और 7 से multiply करेंगे तो हमें मिलेगा 609 ठीक है और जो इसको minus करेंगे तो हमारा आएगा 91 ठीक है अब देखिए जो हमने 7 यहां रखा था इतना ही इसमे अब करेंगे तो यह बन जाए गर 7 7 14 14 को 4 करी बन यह वां यह होगे 94 ठीक है अब क्या करेंगे 91 94 से चोटा है तो हम यहां से 20 होड़ा लेंगे ठीक है तो यह होगे 9100 ठीक है तो यह नाइंटीवन हंड्रड हो गया अब क्या करेंगे हम आप नैंटीफॉर के से एक number रखना के आब 9, तो अब होगे 949, तो अब 949, आब 949 एपने 9 रखा, तो इसको 9 से ही multiply करना पड़ेगा, ठीक है, तो 949 को जो हम 9 से multiply करेंगे, तो हमें मिलेगा 8541, ठीक है, अब 9100 में से 8541 को minus करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, मिलेगा 559, ठीक है, और हमने यह 9 रखा, तो 9 को add करेंगे, जब add करेंगे, तो हमें मिलेगा यहाँ पर 18, 1 carry 5, यहाँ पर आजेगा 9, ठीक है, अब देखिए, हमारा 559, 958 से छोटा है, तो हम क्या करेंगे, एक पर रोल तो आ लेंगे 0's का, ठीक है, अब हमें क्या रखना है यहाँ पर, हमें एक ऐसा नमर रखना है, क उसी नमर से पूरी संख्या को multiply करने पर, या तो क्या मिले, 55,900 या उससे छोटा, तो हम क्या रखेंगे, आप रख देंगे, 5, तो हम 958,5 को put करेंगे, और फिर इस पूरी संख्या को जहाँ 5 से गुना करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा 47925, ठीक है, आप हमें क्या चीए था, हमें रूट 23 की value, 3 decimal प्लेस सक चीए थी, जो हमें मिल चुकी है, तो 4.795 का decimal expansion आ गया, 4.795, ठीक है, हाला कि भी खत्म निवा, आगे होता रहे गाई, एक रैशन नमबर है, नहीं तो ये repeat होगा, नहीं तो ये terminate होगा, ठीक है, तो बस हमें 3 decimal प्लेस स 795, ठीक है, इसी चरीके से हम निकालेंगे, root 24, root 24, तो देखे, root 24 कैसे करेंगे, जिसे हमने root 23 solve किया है, वैसे हम solve करेंगे, root 24 की value, ठीक है, तो देखे, तो लिकिंगे हम root 24, ठीक है, हम वही नमबर इतना है, उसे हम इसे multiply करना है, तो यहाँ पे, root 23 वाले हमें 4 रखता है, तो देखो, अगर मैं 5 रखता हूँ, suppose कि जोग मैं 5 रखता हूँ, तो 5 से multiply करना है पड़ेगा, तो 5, 5 से कितना है, 25, तो वो 24 से हमारा बढ़ा हो देगा, तो हम क्या 4 ही रखेंगे है, तो 4, 4s are 16, ठीक है, क्या बचेगा सब्ट्रेक करके, सब्ट्रेक करके बचेगा हमार जिरो से लिए रहे हैं, क्योंकि हमें 3 decimal place तक चाहिए answer, तो हमारा 6 रखने पर 3 decimal place तक answer हमें मिल जाएगा थे, ठीक है, तो हमने आप 6 रखने और पेर बना लिए, यह 0 का पेर बना लिए हमने, अब हम क्या करेंगे, जब point के बाद वाले 0s को नीचे उतारेंगे है, यह कितन 800 तो हमारा 4 के पास एक point लग जाएगा 4 के साथ, ठीक है, और जो हमने यहाँ पर 4 रखा था, उतना ही इसमें add करेंगे, तो 4 और 4 कितना हो गया, यहाँ पर 8 हो गया, अब देखी, अब क्या करना है हमें, हमें यहाँ पर वही एक number रखना है, ठीक है, एक number रखना है, वही number और वह उस number को रखने के बाद जो पूरा number बनेगा हमारे पूरा number बनेगा, उस number को उसी number से जो number रखेंगे यहाँ उसी से multiply करने पर या तो 800 बने या 800 से कोई छोटा बने, ठीक है, तो 8 के साथ जब मैं 8 रखना और 8 से जब मैं इसको multiply करूँगा, तो हमें मिलेगा 704, ठीक है, तो 0 ता रहेंगे, या 8 add करेंगे, तो यह हो जाएगा हमारे पास 96, 96 हो गया हम, ठीक है, अब क्या करेंगे, 96 के साथ के रखेंगे, 9 रखेंगे, और 9 रखने के बाद हमारा हो जाएगा, यह 9 से multiply करेंगे, तो यह बन जाएगा 8721, ठीक है, सब्ट्रैक करने बाद 879, 9 और 2 0 नीच उतार देंगे हाँ, ठीक है, 879 में लेगा सब्ट्रैक करकी, यहां से हमने 2 0 नीच उतार दिए, 9 लगाए था हमने, तो 9 add करेंगे, 9 add करेंगे तो हमें मिल जाएगा, 978, ठीक है, 978, अब 978 के साथ हम क्या पूट करेंगे, 8, 8 रखेंगे, 8 से multiply करेंगे, तो हमारा बन जाएगा, 78304, ठीक है, सब टेक्रेजर होती है, हमें बस यह चीए था, ठीक है, तो यह हमारा root 24 का answer आ गया, 4.898, और यह हमारा root 23 का answer है, 4.795, ठीक है, तो यह 5 question हमने complete कर लिए इसके, अब next video में हम question number 6 से start करेंगे, ठीक है,